कि नश्कार दोस्तों मैं रम्य आपका मेरी चेनल में स्वागत करता हूं फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं टीके सीजन मेइंग कोस्ट के नियुक्त के बारे में क्या कोस्ट रेती हैं अगर नौर्मल सी कोस्ट आएगी और पूरा ही इंजन बनाना पड़ जाए तो क्या cost देती है तो पुरा वीडियो एंड तक देखें तो चलिए चलते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं टीवेस पुर्ट्स के प्रैस के बारे में तो प्राइस के बारे में आपको जो भी जानकरी चाहिए वो आप मुझे से comment box में पूछ सकते हैं मेरी जो requirements रहेंगी आपका city name state name pin code आप मुझे comment box के अंदर दे दीजिए मैं महीं पर ही reply करकर आपकी city का on road price आपको दे दूँगा साथ ही में अगर आपकी कोई other queries हैं या फिर आपको कोई other information चाहिए तो उसके लिए आप हमें instagram पर follow कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगा follow कीजिए message कीजिए मैं वहाँ पर भी आपको reply दे दूँगा साथ ही मैं tvs sports से related अगर आपको loan का estimate चाहिए तो उसके लिए भी आप हमें YouTube पर comment कर सकते हैं तो अब बात करते हैं फ्रेंड्स engine making course के में tvs sports की तो manly जो अगर आप चेंज करा रहे हैं अगर आपके इंजन के अंदर छोटा मोटा काम है जैसे की crane shaft का हो गया या normal कुछ भी काम है तो अगर उसका अगर आपको देखना को मिलेगा maintenance जो है totally making course जो आती है वह आती है दस हजार से बारा हजार रुपे तक अगर आपकी नॉर्मल छोटा मोटा कोई काम है और कई बार partition change करना पड़ जा इंजन का या structure roll तूट जाया इसा कुछ भी हो जाए तो उसकी जो costing जाती है वह लगभग 20 से 22,000 रुपे तक की जाती है और अगर engine के अंदर कुछ समझ से आ जाती है या फिर पूरा engine ही change करना पड़ सकता है या बनाना पड़ सकता है तो उसकी costing जो जाती है वो 25 से 26,000 रुपे तक की जाती है जो tvs sports के अंदर भी आपको देखने को मिल जाएगी tvs की radio के अंदर भी ये cost आपको देखने को मिल जाएगी आज की date में tvs sports जैसी जो bike है वो आपको 110 इसी में मिल जाती है तो यह भी एक बहुती बड़ा फाइदा आपको मिल जाता है और costing की अगर बात करें तो एक normal level costing जो है वो आपको इसके अंदर दी जा रही है साथ ही में बात करें नॉर्मल जो cost रहती है वो लगभग minimum 8-10,000 रुपे तक की रहती है और 10-12,000 रुपे तक की रहती है अगर चोटा मोटा कोई खर्चा आ जाता है तो बाकी ऐसे ज़्याद बात करते हैं कि आप इससे बच कैसे सकते हैं तो सबसे पहली चीज हर तिसरी सर्विस यानि कि आप जो सर्विस करा रहे हैं उससे हर तिसरी सर्विस में आप synthetic engine oil यूज करें फाइदा यह है कि वो कड़ी से कड़ी ठंड में भी अपनी चिकना नहीं चोड़ता है और जितना अब होता है semi synthetic oil का वह आपको engine से clean करना पड़ेगा उससे पहले आप engine flush का use कर सकते हर तिसरी सर्विस में आप करें आपके लिए ज्यादा बेस्ट रहेगा साथ ही में जो costing जो होती है वो minimum रहती है और मैं यह कहूंगा जब आप नई bike purchase कर रहे हैं तो लगबग उसको 5000 km तक आप बिल्कुल आराम से चलाएं economical speed में चलाएं यह जो period होता है यह लगबग आपका engine बनने का period होता है यानि कि आप मान लीजिए 5000 km तक अगर आप 50-60-50-60 अगर आप चलाते हैं तो minimum जो आपका range रहती है वो लगबग engine stable हो जाता है 3000-3500 km के बाद में फिर आप भगाईए तो आपको ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी बाकी मैं आपको यही कहूंगा कि आप first से लेके third service तक आप engine को आराम से चलाएं मतलब आराम से उसको stable रखें tvs sports को इसके बाद आप आगे भगा सकते हैं घाडी को बट minimum यह time period तक आपको द्यान रखना जरूरी है तो मैं आपक आपके engine की कोई समस्या नहीं आएगी आपको और फिर भी समस्या आती है तो minimum costing आपको 8-12000 रुपे तक की देखने को मिल जाएगी और अगर पूरा engine बनाना पड़ जा बगवान ना करे कभी तो फिर आपको costing 20-25000 रुपे तक की जाएगी तो birds car family कैसा लगा यह वीडियो जर बी यथ समस्या कैसा है you give me wind and wind you're some kind of butterfly baby you give me a bit呢 you whip up my appetite don't leave me high and dry oh like don't wanna jinx it baby कि ठे बो खाइब रूच कि यज दो और रिजन कुछत कम दो戰 देदा कि अड़न को आहिए है कि अ बद्टि को कि ऑटलא कुट जुश की हुआ हुआ है